हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप देख रहे हैं कि हमारा ये तीन लीटर का गीज़र है, इसको आज इंस्टॉल करेंगे। आपको बताएंगे किचन में आपको फिट करना है। किचन में इसलिए तीन लीटर का गीज़र लगाया जाता है ताकि आपका पानी गर्म करके जल्दी देगा। तो चलिए इसको यहाँ पे फिट करेंगे। जैसे देख सकते हैं कि यहाँ पे दो एंगल वॉल्व हम लगाए हुए हैं, एक हॉट वाटर में और एक कूल वाटर में। तो चलिए पहले हम यहाँ पे सिंक मिक्सचर भी फिट किए हुए हैं, आप देख सकते हैं। चलिए पहले गीज़र को बाहर निकालते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ दिया हुआ है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं इसमें उसका फास्टनर दिया हुआ है, ग्रिप और पेच है, और ये दिया हुआ है टांगने के लिए, जिसे होल करने के लिए जो सेंटर देखने के लिए दिया हुआ है, जो सेंटर में रख कर होल किया जाएगा। और ये गारंटी कागज़ दिया हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हैं यही है हमारा गीज़र। और ये आपका हो गया रेड वाला, आपका हो गया हॉट वाटर का, और ये हो गया आपका कूल वाटर का, यानी टंकी का पानी इसमें आएगा। तो चलिए दोनों को पहले उसका सेफ्टी कवर जो आता है उसको खोलते हैं। तो चलिए जहाँ पे हमको फिक्स फिक्स फिट करना है वहाँ पे हम इसको देखकर सेंटर आपको देख लेना है कि हमको यहाँ पे जैसे फिट करना है। तो हमारा ये केबल का तार जो है उसको वहाँ पे सॉकेट पे पहुँच जाना चाहिए अच्छी तरह से, जैसे कि आप देख रहे हैं हमने वहाँ पे नाप कर लिए। तो यहीं पे हम इसको गीज़र को टांगेंगे। तो सबसे पहले आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे हम हल्का सा पानी उसमें दीवार पे लगा दिए हैं और ये पेपर उसी पे चिपका देंगे जो आपका होल करने के लिए दिया हुआ है कंपनी साथ में। चलिए हमने उसको सीधा रखकर हमने उस पर उसको चिपका दिया है दीवार पे। चलिए अब उसको छेनी के सहारे से जो वहाँ पे उस जो दो बिंदु आपको दिखाई दे रहा है वहीं पे हम उसको हल्का मार देंगे ताकि चिन्ह लग जाए, लग गया वहाँ पे। अब उसी सामने हम आपको ड्रिल से होल करेंगे। इसमें आपका आठ एम एम का ड्रिल बीट से होल किया जाएगा। देखिए पेपर, इसीलिए पेपर गिर गया, इसीलिए हमने छेनी से इस्तेमाल किए हैं, उस पर दाग लगाए हुए हैं।
चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं दो हमारा होल कर दिए और दोनों में ग्रिप हम दो ठोक दिए हैं, दोनों में ग्रिप लगाए हुए हैं। अब इसमें स्क्रू को कसा जाएगा। जैसे आप देख रहे हैं ये स्क्रू है। चलिए स्क्रू को अच्छी से टाइट करना है ताकि इसी स्क्रू पे आपका गीजर टांगा रहेगा। चलिए सिंक मिक्सचर हमारा और ये स्क्रू अच्छे से टाइट भी हो गया। स्क्रू को थोड़ा सा हम बाहर रखे हैं सिर्फ इसमें फंसने के लिए। तो चलिए हम इस गीजर को उसी पे टांगते हैं। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, अगर हमारे चैनल पे आप नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल घंटी को दबाना ना भूलें। जो भी मैं नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपके तक पहुंचे, आप कोई वीडियो आपसे अपडेट मिक्स ना हो। चलिए तो हम दोनों में कनेक्शन पाइप को कसते हैं। चलिए दोनों में हमने कनेक्शन पाइप को कस दिए, एक हॉट वाटर वाले में एक और कूल वाटर वाले में। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, आपको अब करना क्या है कि सबसे पहले जो आप देख रहे हैं कूल वाटर वाला है यानी टंकी का है, तो इसमें टंकी वाले में कनेक्शन किया जाएगा। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि टंकी वाला का कनेक्शन टंकी वाले में आपको करना है और हॉट वाटर को हॉट वाटर में। तो हमने यहाँ पे कनेक्शन इसको कर दिए। अब क्या करना है कि आपको इसका पहले एयर निकालना है। एयर निकालने के बाद ही आपको लाइन देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने कनेक्शन कर दिए हैं और फिट भी कर चुके हैं। चलिए यहाँ से हमने पानी को ऑन कर दिए हुए हैं। अब जैसे इसका पानी आपका निकल जाएगा, मैंने निकलना शुरू हो जाएगा इसमें से, तो आपको केबल का लाइन लाइन उसमें आपको देना है। पहले आपको स्विच ऑन नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पे पानी निकलना शुरू हो गया, यानी गीजर हमारा भर चुका है। तो चलिए अब यहाँ सिंगल वाल्व बंद करते हैं। बंद कर दिए और यहाँ पे जो गर्म का एंगल वाल्व हम लगाए हुए हैं उसमें इसका कनेक्शन करते हैं। इसमें भी हमने अच्छी तरह से टाइट कर दिया, अच्छी से टाइट करना है ताकि आपका वहाँ से लीकेज नहीं हो। चलिए यहाँ भी ऑन, इसको ऑन करते हैं। यहाँ भी ऑन हो गया, दोनों कनेक्शन हमारा ऑन हो गया। तो चलिए जो सिंक मिक्सचर है इसको यहाँ पे ऑन करते हैं। चलिए यहाँ पे ऑन कर दिए। देखिए हमारा गर्म पानी जो गीजर से पानी जाके जाके आता है वो पानी हमारा चालू हो गया। बाएं साइड में आपका हॉट वाटर है और दाएं साइड में आपका कूल वाटर है। ये दाएं वाला कूल वाटर हो गया, ये हॉट वाटर। तो गीजर में थोड़ा सा कम पानी आ रहा है।
गीज़र से थोड़ा सा प्रेशर कम है और ये टंकी का प्रेशर ज़्यादा है। तो किचन में आपको गीज़र तीन लीटर का लगाना ही बहुत अच्छा होता है, ताकि पानी आपका जल्दी गर्म करके देगा। तो चलिए हम लाइन को ऑन करते हैं ताकि हमारा गीज़र से ऑलरेडी एयर पूरा छूट चुका है। देखिए आपने ऑन कर दिए, दो बत्ती जल रहा है, एक रेड और एक हरा। जैसे आपका पानी गर्म हो जाएगा तो हरा वाला आपका बंद हो जाएगा और रेड वाला आपका जलते रहेगा। तो दोस्तों अगर वीडियो मेरा अच्छा लगे तो लाइक करें, अगर चैनल पर नए नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।